तो भाई आभी तक तो आपके कानों में एक ख़बर पहुँची गई होगी Free Fire Community का सबसे बड़ा चोर कोई है तो वो ए टक्टी प्रो हर्स जो कि पहले तो उंगली करता है लेकिन जब कोई उसकी उंगली पकड़ के मोड देता है तो वो रोने लगता है भाई मतलब मैंने अपने main channel पे वीडियो डाली थी आपको पतावोगा जिसमें मैंने क्या बोला था नहीं पता तो एक बार जा के देख लेना उसमें मैंने clear ली ये बोला था कि जिसने ही मेरे चैनल पे फेक स्ट्राइक मारी थी उसके खिलाब मैं legal action लूँगा ताकि वो चोर पकड़ा जा सके और वो fake strike आई थी राजवलेचा नाम से तो जाहिर सी बात थी मैं legal action लूँगा राजवलेचा के उपपर और फिर बाकी का काम कानून का है कि मुझरिम को कौन सी सजा मिलेगी बढ़ गाईस तभी एक हमारे हर्स भाई के पिछवाडे में पतानी कौन सी प्रजाती का केड़ा काटने लगता है जो कि अपनी वीडियो में कुछ ऐसा बोलता है यहाँ पे इसने चार नाम लिये हैं पहला बॉस आयूस यानी वी आर गेमर जो कि इसके घर पे गया था अब वहाँ इनका क्या मैटर हुआ वो तो आप सबको पता ही होगा सेकेंड है स्काइलोड का छोटा भाई अब इसे एक मिस्रा जिसके साथ इसका कॉंट्रोवर्सी हुआ था बट उसने कहीं इसे मारने की धमकी दी या ऐसक उस तो मुझे नहीं पता बाकि एक नाम इसने आकास विलिया था जो कि टाइटेनियम लेजेंड है और उसने इसे मारने की धमकी दी या नहीं दी वो चीज़ भी मुझे नहीं पता अगर आपको पता है तो बता देना बट इसने मेरा भी नाम लिया है भाई माना कि मैं इसका बाप हूँ पर क्या मतलब हर वीडियो मेरे नाम से व्यूज और पैंसे बटोरेगा अजी घंटा मेरा इस चूतिय की आउकाद बस भोकने की ही है कुछ कर नहीं पाया तो अब ये सिंपेती ले रहा है किसकी जान को खतरा है वो भी मेरे से भाई पूरे इंटरनेट से निकाल के एक पुरूप लेके आजाओ जहां मैंने इसको धमकी दी हो वीड़ो छोड़ो वाटसेप इंस्टा कहीं से भी इससे बोलो की चैट दिखाई जिसमें मैंने इसे कोई धमकी दी हो उल्टा ये सुवर मेरे को धमकी दे रहा था वो भी दूसरे यूटूबर के दम पे देख सकतो ये स्क्रीन पे चैट दिखरी होगी जहाँ ये चट्टा दूसरे के दम पे उचल रहा है कि मैं तेरा ये कर दूँगा वो कर दूँगा मेरा कॉंटेक्ट यहाँ है वहाँ है आवे चूत ये सुन मेरी बात जो तू कॉंटेक्ट के बात कर रहा है न भाई मुझे सब पता है तिरा content कैसे है, कहा है, क्यूं हुआ है कैसे तू दूसरों के DM में जाके रोता है उनके साथ वीडियो बनाने के लिए कभी किसी के pair पढ़ता है और अगर वो तिरे साथ वीडियो ना बनाए तो उस पर fake allegation लगा के उसके खिलाफ वीडियो बना देता है और किसी के pair पढ़ता है भाई मुझे इस यूटूबर से मिला दे मुझे उस यूटूबर से मिला दे हाँ भाई तू सोच रहा होगा कि तेरी reality मुझे कैसे पता चली तो भाई जहां तक तू सोच नहीं सकता ना वहां तक मैं पहुँच सकता हूँ और यह सब चूतिया पे मैंने आज तक नहीं किये तेरी तरो दूसरे के pair नहीं पढ़ा किसी यूटूबर से मिलने के लिए और साला चूतिया मेरे को आके contact दिखा रहा है टॉप के creator खड़े हैं भाई तू टॉप के creator के दम पे ही खड़ा है और यहां मैं तेरी तरो दूसरे के दम पे नहीं आया हूँ खुद से आया हूँ और मुझे जरूरत नहीं किसी के दम पे उचलने की वो तेरे जैसे टटो का ही काम है और अगर मैं चाता controversy करना तो तेरी तरो दस वीडियो छाप चुका हो तो वो भी sponsor मार के बट मैंने अभी तक reply नहीं किया तू भोग तरा मेरे नाम पे व्यूज ले तरा मैंने फिर भी कुछ नहीं कहा लेकिन फिर भी तुने उंगली की तो अभी matter होगा बेटे अभी भी वक्त है सांती से रहले मेरे को कोई सौक नहीं है इतना time waste करू किसी controversy पे पर तेरा तो बिना controversy के channel ही नहीं चलता इसलिए तुझे हर दूसरी वीडियो में किसी ना किसी controversy करनी जरूर ही होती है बिना प्रूप के इसने classy पे 70 लाग के scam का allegation लगाया था और audience को चूतिया बनाके views चाप लिए लास्ट में जब classy भाई ने प्रूप दिखाए तो ये sympathy लेने लगा आपको याद होगा reply तो देना इसकी आउकात नहीं थी लास्ट में sympathy के रोना रोने लगा और अब इसने मेरे में fake allegation लगाए उसके बदले मैंने proof दिखाए तो फिर से sympathy लेने लगा कि मुझे कुछ भी हो जाए तो इसके जिम्मेदार ये होगा वो होगा भाई तू proof दिखाना मैंने कहां तुझे धमकी दी है और कहां से तेरी जान को मेरे से खतरा है बाकि ऐसी हरकते तू करता है आज नहीं तो कल कोई ना कोई तरको सबक जरूर सिखाएगा और मेरे पास तो टाइम नहीं है कि इसके जैसे चूतियों को reply देने का इसलिए वीडियो आने में बहुत लेट हो गई और इस साइध इस टॉपिक पे लाश वीडियो भी हो सकती है क्योंकि मैं हमेशा से कॉंट्रोवर्सी से दूर रहता हूँ बर जब कोई बंदा जबर्दस्ती फेक एलिगेशन लगा के खीसता रहता है तो आना पड़ता है यार और आप लोगों को ये बंदा बेवकुप बनाने के लिए और व्यूज लेने के लिए किसी भी हग तक गिर सकता है कहीं कल को अपने एक्सिडेंट का ही फेक वीडियो बना के सिंपैति ना लेने लग जाए और सिंपैति के बीच में बैटिंग आप कभी प्रोमोसन मार के पैसा चाप लेगा और आपको खड़े-खड़े एमोशनल करके पैंट में मुत्वा देगा इस बात का ध्यान देना यार इस पॉंजर हर कोई करता है सारे यूटूबर करते हैं मैं भी करता हूँ जो की गलत बात नहीं है बट सिंपैति के लिए जिस वीडियो में रो रहा है उसमें भी प्रोमोसन मार दिया खृबी आप लोग समझनी पारे ये सारा रोना धोना केस एफायर कंट्रोवर्सी सब कुछ पैसो के लिए बंदा कर रहा है और ऐसे चुतियापे पे आप लोग बिना सोचे समझे विश्वास कर लेते हो कोई बंदा 10 मिनट तक वीडियो में रोता रहेगा जो तुम लग जाते हो से फुल सपोर्ट देने में एक बार उसकी बाते तो वेरिफाई करके देखो बंदा सच बोल रहा है जूट बोल रहा है बस सिंपेथी लेने के लिए रो रहा है और भगवान का सुकर है आज तक मैंने कोई भी वीडियो में आगर स्पोंसर भी किया है तो वो खुद के कंटेंड पे किया है किसी एप का इस्पोंसर करके या फिर किसी बेटिंग साइट का प्रोमोसन करके लेकिन पैसा कमाने के लिए तुम किसी के उपर फेक एलीगेसन लगाते हो किसी को बिनावजे बदनाम करते हो ये बहुत गलत है और नहीं होना चाहिए और आई होप गाईज आपको सारी बाते समझ आ गई होंगी मैं आपसे क्या कहना चाता हूँ और अब मैं इसके उपर वीडियो नहीं बनाना चाता हूँ इसलिए फटा फट से एक काम करो चैनल को सब्सक्राइब कर दो नेक्स्ट वीडियो में आपको और भी इंट्रेस्टिंग टॉपिक पे मिलेगी इस वाले टॉपिक पे कोई वीडियो आपको आपसे नहीं देखने को मिलेगी हो सके तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेर भी कर देना ताकि उन्हें भी पता चल सके फ्री फायर में कैसे कैसे चूतिये क्रेटर भरे पड़े हैं जिनके उपर आपको विश्वास नहीं करना है तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में वो वीडियो देख के आपको सच में बहुत मज़ा आने वाला है इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन ओन कर देना और इंस्टा पे भी हमारी 100K की फैमिली कंप्लीट होने वाली तो जल्दी आके इंस्टा पे फॉलो कर दो